Hello friends, welcome to my channel power2life. दोस्तों, इस video में हम Bihar State में बनने वाले Electricity Bill का details देखेंगे कि बिल में क्या-क्या details होते हैं। बिहार में इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में दो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज एस्टेब्लिश्ड हैं, north Bihar power distribution company limited और south Bihar power distribution company limited. हालांकि दोनों का बिल सेम होता है, दोनों में कोई अंतर नहीं होता है। साथ ही बिहार में बिल बनाने के लिए दो सॉफ्टवेयर का यूज किया जा रहा है, सैप एवं एनआईसी। सैप का full name systems applications and products होता है। यह जर्मनी बेस्ड कंपनी का सॉफ्टवेयर है। एनआईसी का full name national informatics centre है, जो हमारे इंडिया के सेंट्रल गवर्नमेंट का एक डिपार्टमेंट है। यहाँ दोनों सॉफ्टवेयर में बनने वाले बिल्स का डिस्प्ले details हम देखेंगे कि दोनों में क्या समानता है, क्या अंतर है। साथ ही पुराना मीटर एवं स्मार्ट प्रीपेड मीटर के लिए बनने वाले बिल का भी कंपैरिजन करेंगे कि दोनों में क्या-क्या अंतर होता है। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए और ऑल सेलेक्ट कीजिए ताकि आगे के video सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब वापस video पर आते हैं। सबसे पहले पुराने डिजिटल मीटर का बिल हम स्टडी करेंगे कि इसमें क्या-क्या details होते हैं। तो सबसे ऊपर में कंपनी का नाम लिखा हुआ रहता है, उसके नीचे विद्युत बिल होता है और उसके नीचे आप अगर ऑनलाइन पेमेंट दिए गए डेट तक करते हैं तो आपको अतिरिक्त छूट प्राप्त होने का details होता है। उसके नीचे प्रमंडल, अवर प्रमंडल और प्रशाखा यानी डिवीजन, सब डिवीजन और सेक्शन का नाम और कोड अंकित होता है। उसके बाद इसको ब्लॉक वाइज समझते हैं या सेक्शन वाइज समझते हैं कि क्या-क्या details होते हैं। सबसे फर्स्ट सेक्शन लेते हैं तो उसमें नाम, पता और मोबाइल नंबर एंटर्ड होता है। पहले मोबाइल नंबर पूरा दिखाया जाता था, लेकिन सिक्योरिटी रीजन से अभी बीच के जो डिजिट्स हैं वो गौन कर दिए जाते हैं। उसके नीचे विद्युत कनेक्शन की तिथि यानी जिस डेट को आपका इलेक्ट्रिक कनेक्शन लगा था वो details लिखा होता है। अब दूसरे ब्लॉक में आते हैं। यहाँ खाता संख्या और उपभोक्ता संख्या ऊपर में लिखा रहता है। आपका जो इलेक्ट्रिक कनेक्शन का डिटेल है या बिल का डिटेल है, इन्हीं दोनों से निकलता है, इन्हीं दोनों से देखा जा सकता है। या तो खाता संख्या आपके पास होना चाहिए या उपभोक्ता संख्या होना चाहिए। उसके नीचे आता है एमआरयू। एमआरयू का फुल नेम होता है मीटर रीडिंग यूनिट। यह एक्चुअली कुछ कंज्यूमर का एक बंडल होता है। जैसे अगर एक ट्रांसफार्मर से 200 कंज्यूमर जुड़े हुए हैं तो उनको एक यूनिट में बनाकर रख दिया जाता है, उसका नाम दे दिया जाता है ट्रांसफार्मर वन, ट्रांसफार्मर टू, एनी एबीसीडी एनी कुछ भी नाम दे दिया जाता है, उसमें उन 200 कंज्यूमर्स को अटैच कर दिया जाता है ताकि मीटर रीडिंग करने के लिए ये पता रहे कि वो किस लोकेशन पर मौजूद हैं। उसके नीचे बिल संख्या होता है, एक रैंडम कोई भी नंबर दे दिया जाता है जो कोई काम खास काम का नहीं होता है पब्लिक के लिए। बिल तिथि यानी जिस डेट का यह बिल निर्गत हुआ है, यानी आठ एक को बिल बना है वो अंकित होता है। और पुराना उपभोक्ता संख्या, पुराने बिलिंग सिस्टम में जो कंज्यूमर नंबर यूज किया जाता था उसका डिटेल यहाँ होता है। इसके भी आप अपना खाता संख्या, उपभोक्ता संख्या सर्च कर सकते हैं।
उसके दाहिने साइड में जो ब्लॉक होता है उसमें G S T I N number, जो कंपनी का जी एस टी नंबर होता है, मेनली कह सकते हैं जी एस टी नंबर उसमें लिखा हुआ रहता है। उसके बाद बिल माह कि किस महीने का बिल है, जैसे यहाँ जनवरी 2024 लिखा हुआ है। उसके नीचे होता है कि तीन डेट होते हैं कि इस डेट तक अगर आप जमा करते हैं तो इतना रुपया जमा करना होगा, इस डेट इतना रुपया और इस डेट के बाद इतना रुपया जमा करना होगा। ये डिटेल होता है। ये बिल का पेएबल अमाउंट होता है जो डेट वाइज डेट वेरी करता है, वो छूट वगैरह जो होते हैं उसके आधार पर डिसाइड होता है। हम नीचे आते हैं तो कनेक्शन विवरणी होता है। इसमें जो कनेक्शन का टेक्निकल टर्म्स होता है वो एंटर्ड होता है, जैसे श्रेणी यानी किस कैटेगरी का है, डोमेस्टिक है, कमर्शियल है, उसके आधार पर D S one D, D S two D, N D S one D, N D S two D, L T I S जो छोटे मोटे फैक्ट्रीज के लिए होते हैं, ये श्रेणी लिखा हुआ होता है। उसके बाद होता है कि फेज, आपका कनेक्शन सिंगल फेज का है या थ्री फेज का। अगर सिंगल फेज है तो वन लिखा रहेगा, थ्री फेज है तो थ्री लिखा रहेगा। इसके बाद एरिया होता है कि जो कनेक्शन है वो रूरल एरिया से बिलोंग करता है या अर्बन एरिया से बिलोंग करता है। अगर रूरल हो तो रूरल, अर्बन हो तो अर्बन या शहरी लिखा रहता है। उसके बाद होता है स्वीकृत या संविदा भार, जो आपका सैंक्शन लोड होता है, यानी जितना किलोवाट का आपने कनेक्शन लिया है वो डिटेल लिखा होता है। जैसे एक किलोवाट का लिया है एक किलोवाट लिखा होगा, दो किलोवाट का लिया है दो किलोवाट लिखा हुआ होगा। उसके नीचे होता है दर्ज भार, यानी आपने कनेक्शन तो दो किलोवाट का लिया, लेकिन अगर आप यूज कर रहे हैं हाफ का किलोवाट यानी जीरो पॉइंट फाइव किलोवाट, तो यहाँ पे मीटर आपका जीरो पॉइंट फाइव किलोवाट रीड करके रखता है, उसी को यहाँ पे एंटर किया जाता है। हालांकि यहाँ पे वन ही एंटर कर दिया गया है, लेकिन ये एक्चुअली मीटर में जितना दिखता है वहाँ एंटर उतना करना होता है। उसके आगे में है जमानत की राशि, यानी जो सिक्योरिटी डिपॉजिट आपका जमा रहता है वो यहाँ पे जीरो जीरो दिख रहा है। कनेक्शन वाइज कनेक्शन वेरी करता है, किसी का आठ सौ, किसी का बारह सौ वगैरह वगैरह लगता है। इसके बाद है फीडर, कि किस फीडर से कनेक्शन जुड़ा हुआ है, ट्रांसफार्मर कि किस ट्रांसफार्मर से जुड़ा हुआ है और किस पोल से जुड़ा हुआ है, यहाँ तक का डिटेल इंटर होता है। हालांकि फीडर, ट्रांसफार्मर या पोल का पब्लिक के लिए कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं होता है। हाँ, लाइन वाइन कटने के समय वो पूछ सकते हैं कि हाँ मेरा इस फीडर से है, कितने देर में लाइन वाइन आएगी। उसके बाद होता है बिल का आधार। बिल का आधार यहाँ पर नॉर्मल है, एक्चुअली यहाँ तीन होते हैं। नॉर्मल यानी जब मीटर रीडिंग लेकर बिल बनाया जाता है तो वो नॉर्मल या ओके होता है। दूसरा होता है प्रीमिसेस लॉक्ड, यानी अगर परिसर बंद है और मीटर का रीडिंग नहीं लिया जा सका किसी महीने में, जब मीटर रीडर गया लेने रीडिंग और उस समय घर परिसर बंद रहा जिसके कारण रीडिंग नहीं हो पाया, तो वो एल के या पी एल कहते हैं, प्रीमिसेस लॉक्ड या लॉक्ड एल के पर बिल जनरेट होता है, वो औसत आधार पर होता है, एवरेज बेसिस पे बिल होता है। और तीसरा होता है अगर मीटर खराब हो गया एनी रीजन, तो एम डी लिखा रहता है, मीटर डिफेक्टिव, एम डी आधार पर बिल वो भी एवरेज बेसिस पे ही होता है और वहाँ भी जो पिछला बारह महीना का एवरेज होता है उसके आधार पर बिल जनरेट किया जाता है।
नेक्स्ट जो ब्लॉक होता है वो बकाया विवरणी का होता है। उसमें सबसे ऊपर होता है अग्रिम जमा, यानी अगर कोई एडवांस पेमेंट आपने किया है तो यहाँ पर वो दिखेगा, वो माइनस में लिखा हुआ रहता है। इसके बाद होता है ऊर्जा बकाया, अगर कोई आपका पीछे से बकाया चला आ रहा है तो ऊर्जा बकाया, विलंब अधिभार बकाया और अन्य बकाया। अन्य बकाया जनरली होते हैं जो अगर आपने लोड वोड बढ़ाने के लिए या किसी अन्य कार्य के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया है तो उसका जो एप्लीकेशन फ़ी होता है वो यहाँ पर मेनली वही होता है, वही लिखा जाता है। और नीचे कुल बकाया, ऊपर सभी को जोड़ घटाव करके जितना आपका टोटल बकाया होना चाहिए वो लिखा जाता है। अब फिर से बाएं साइड में आते हैं मीटर पठन विवरणी। मीटर पठन विवरणी में सबसे पहले आपका मीटर नंबर लिखा जाता है, मीटर संख्या क्या हुआ है। इसके बाद वर्तमान माह का पठन यानी करंट मंथ का जो रीडिंग है किस डेट को हुआ है और कितना है वो लिखा रहता है। उसके बाद पूर्व माह का पठन यानी पिछले महीने में किस तारीख को रीडिंग किया गया था और कितना रीडिंग अंकित हुआ था वो होता है। उसके बाद होता है कि इन दोनों में अंतर कितना है, तो यहाँ थर्टी एट का अंतर दिख रहा है। गुणक, गुणक या इसको कहते हैं मल्टीप्लाइंग फैक्टर, तो ये जनरली सिंगल फेज और थ्री फेज कंज्यूमर्स के लिए वन ही होते हैं, उसमें कोई अंतर नहीं होता है। हाँ, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह में ये चेंज हो सकते हैं तो उन लोगों का बिलिंग सिस्टम भी अलग ही होता है। और single phase three phase consumer के लिए वन होता है। तो जो खपत होता है अंतर और गुणक को गुणा करके होता है, चूँकि गुणक वन है तो अंतर और खपत दोनों बराबर ही होता है। इसके बाद होता है पावर फैक्टर। यहाँ पे तो जीरो जीरो है अंकित, लेकिन जो मीटर में पावर फैक्टर स्टोर होता है वो लोड के क्वालिटी पर डिपेंड करता है, तो उसके बारे में हम लोग बाद में चर्चा करेंगे पावर फैक्टर क्या होता है, कैसे कैलकुलेट किया होता है। लेकिन जो पावर फैक्टर होता है वो यहाँ पर अंकित किया जाता है। इसके बाद कुल बिल दिवस, कितने दिन का इस बार बिल बन रहा है, यहाँ देखिए थर्टी फोर डेज का बिल बन रहा है। इसके बाद कुल खपत, जो ऊपर खपत हमने देखा था वही अंकित होता है। और मीटर मालिक, मीटर मालिक में होता है कि मीटर ऑनर कौन है, तो डिपार्टमेंट अगर मीटर लगाती है तो वो डिपार्टमेंट लिखा जाता है। अगर कंज्यूमर ने खुद से खरीद कर मीटर लगवाया है तो यहाँ मीटर मालिक कंज्यूमर होता है। उसके नीचे देखेंगे तो अंतिम भुगतान की विवरणी होती है, यानी लास्ट पेमेंट जो आपने किया था इस बिल बनने से जस्ट पहले, उसका details यहाँ होता है कि कितना राशि आपने जमा किया था, जो रसीद संख्या था वो, और किस तिथि को था। अगर ट्रांजैक्शन किया है आपने यानी एन ई एफ टी या आर टी जी एस से भेजा है तो उसका ट्रांजैक्शन नंबर भी डिटेल होता है। उसके नीचे होता है बिल सुधार की विवरणी, अगर आपका बिल में कोई सुधार किया गया है तो उसका details कितना रुपये का हुआ है और किस बेसिस पर हुआ है वो डिटेल यहाँ दिखता है। उसके नीचे अन्य बकाया विवरणी का details होता है, जो ऊपर के हमने बकाया विवरणी में देखा था अन्य बकाया, उसका details यहाँ होता है कि क्या क्या चीज़ के चार्जेस आपको लगे हैं। उसके बगल में अगर देखा जाए तो खपत विवरणी जो होता है पिछला बारह महीना का आपका खपत दिखाता है कि बारह महीना में प्रत्येक माह कितना कितना यूनिट खर्च हुआ है, जैसे अड़तीस, इकतालीस, बावन वगैरह वगैरह यहाँ दिख रहे हैं। और उसके नीचे था आपूर्ति विवरणी, औसत आपूर्ति मीटर को कितना गया है। एक्चुअली ये स्मार्ट मीटर वाले में डिटेल दिखता है, यहाँ पर नहीं दिख रहा है क्योंकि मीटर कम्युनिकेट नहीं करता है उतना, details उसमें नहीं इंटर्ड होता है। डिटेल अगर डिटेल एंट्री किया जाए तो भी वह दिखेगा। अब आते हैं वर्तमान बिल का जो सेक्शन होता है, यही इंपॉर्टेंट होता है, यही सबसे मेन होता है। ऊपर में हमने देख लिया था कि बकाया विवरणी जो कुल बकाया कितना आ गया है।
अब इसमें वर, वर्तमान बिल में क्या क्या चीज़ें होती हैं जिसके आधार पर हमारा बिल डिसाइड होता है कि कितना बनना चाहिए। सबसे पहले तो ऊर्जा शुल्क, जो आपका यूनिट उठता है, यानी जहाँ थर्टी एट यूनिट उठा है उसका तय रेट से आपका ऊर्जा शुल्क यानी एनर्जी चार्ज लगता है। जो रेट लगता है उसको Tariff बोला जाता है टेक्निकल टर्म में। उसके डिटेल के लिए मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके देख सकते हैं कि करंट जो फाइनेंशियल ईयर है उसका क्या क्या रेट कैसे कैसे लग रहा है। उसके बाद होता है विलंब अधिभार, जो आपका पिछला ऊर्जा बकाया होता है, जो इस केस में दस हज़ार सात सौ उन्नीस रुपया पचास पैसा था, उस पर डेढ़ परसेंट का इंटरेस्ट लगता है और वही विलंब अधिभार यहाँ पर अंकित होता है जो करंट मंथ का होता है। उसके बाद होता है फिक्स चार्ज या डिमांड चार्ज, जो आपका सैंक्शन लोड होता है, यानी जितना किलोवाट का आपने लोड लिया है उसके आधार पर मंथली फिक्स्ड चार्ज होता है। अगर आपने कनेक्शन मतलब लाइन यूज किया है या नहीं किया है, लेकिन ये फिक्स चार्ज आपको देना होगा। तो यहाँ पे पैंतालीस रुपये तैंतीस पैसा का लगा हुआ है। अधिक डिमांड चार्ज ये तब लगता है जब आपका दर्ज भार यानी जो आपने प्रीमिसेस में लोड यूज किया है वो आपके सैंक्शन लोड से ज़्यादा होता है। यानी अगर आपका एक किलोवाट का कनेक्शन है, आपने यूज कर लिया वन पॉइंट फाइव किलोवाट, तो आपको कुछ जुर्माना का राशि लगेगा, वो अधिक डिमांड चार्ज में आता है। फ्यूल चार्ज, फ्यूल चार्ज अब नहीं लगते हैं, ये पुराने समय में लगते थे, अब ये हर एक बिल में आपको जीरो जीरो ही दिखेगा। विद्युत कर, विद्युत कर एक्चुअली स्टेट गवर्नमेंट का टैक्स होता है जो बिल में जोड़ कर आता है और बाद में इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट स्टेट गवर्नमेंट को पे करती है। यह चार्ज जो ऊर्जा शुल्क लगता है उसका छः परसेंट होता है, यानी टोटल जो ऊर्जा शुल्क लगेगा उसका छः परसेंट विद्युत कर के रूप में आपको देना होगा। इसके बाद मीटर किराया होता है। मीटर किराया अब हटा दिया गया है, पहले लगता था, पहले सिंगल फेज के लिए बीस रुपया और थ्री फेज के लिए पचास रुपया था और बा-, बाकी मीटर्स के लिए अलग अलग था। लेकिन अब के Tariff में मीटर किराया जीरो रुपया लगता है और आगे भी जीरो ही लगता रहेगा जब तक कि Tariff चेंज ना हो। इसका सी जी एस टी और एस जी एस टी यानी जी एस टी का है नाइन नाइन परसेंट का होता है। अगर किसी प्रकार का जो चार्ज लगा है जिस पर जी एस टी लगना है तो आपको यहाँ पर जी एस टी का डिटेल दिखेगा। अदरवाइज ये भी पहले जो मीटर रेंट लगता था, मीटर किराया लगता था, उस पर नौ नौ परसेंट का दोनों का जी एस टी था जो डिटेल दिखता था। मीटर किराया जीरो होने के बाद से ये, ये दोनों भी जीरो जीरो ही दिखता है। उसके नीचे होता है कैपेसिटर प्रभार। कैपेसिटर प्रभार को शंट कैपेसिटर चार्ज या पावर फैक्टर सरचार्ज भी बोला जाता है। ये डोमेस्टिक कनेक्शन के लिए तो नहीं एप्लीकेबल है या बाकी के लिए भी नहीं, मेनली होता है अभी के समय में कॉमर्शियल के लिए। अगर एन डी एस कैटेगरी में आपका कोई कनेक्शन है और अगर जो पावर फैक्टर के हमने पीछे के सेक्शन में चर्चा किया था, पीछे के ब्लॉक्स में चर्चा किया था कि अगर आपका पावर फैक्टर 0.9 से कम होता है तो आपको कुछ जुर्माना लगेगा।
वो उसका एक फार्मूला होता है जिसे कैलकुलेट किया जाता है, जिसके बारे में हम लोग आगे में चर्चा करेंगे। और अगर आपका पावर फैक्टर उस केस में 0.9 से ज़्यादा होता है तो यहाँ पे फ़ायदा भी होता है, वहाँ पे कुछ बिल अमाउंट लेस किया जाता है, वहाँ पे आपको बेनिफिट दिया जाता है। उसके नीचे था किस्त की राशि, तो ये पुराना स्कीम था, उसके लिए लगाया गया था कि किस्त वाइज किस्त जो पुराना बकाया था वो लिया जाता था, लेकिन ये अब हटा दिया गया है, तो ये भी जीरो जीरो ही दिखेगा। अन्य शुल्क, अगर कोई अदर चार्ज लगता है तो वो जनरली केस में जीरो जीरो ही होता है। उसके नीचे होता है राज्य सरकार अनुदान, जो यूनिट हम यूज करते हैं उसमें प्रत्येक यूनिट के लिए जो हमारा एनर्जी चार्ज या ऊर्जा शुल्क लगता है उस पर स्टेट गवर्नमेंट हमें कुछ सब्सिडी देती है, वो सब्सिडी अमाउंट यहाँ पर अंकित होता है जो ऊर्जा शुल्क से घट जाता है। और ऊपर के सभी चार्जेस को जोड़कर उप जोड़ ब जो होता है, जो राज्य सरकार अनुदान तक है, यानी जो चार्जेस लगने चाहिए उनको जोड़ दिया जाता है और जो घटाने वाले होते हैं उनको घटाकर ये करंट मंथ का बिल निकाला जाता है, जो इस केस में four eighty two point nine eight rupees है। अब इसके बाद रिमिशन यदि कोई हो, जनरली नहीं होता है। अतिरिक्त तिमाही छूट ये भी जनरली नहीं होता है, अगर कोई मिलता है तो वो आपको घटेगा ये दोनों। और कुल राशि अ प्लस ब सोलह हज़ार एक सौ अठारह रुपये का हुआ जो आपको पेएबल है। जमानत राशि पर ब्याज, यानी जो आपका सिक्योरिटी अमाउंट जमा होता है विभाग में उस पर कुछ इंटरेस्ट का प्रावधान होता है जो विभाग का नियम के अनुसार होता है, वो अगर आपको मिलना होता है तो यहाँ पर मिलता है जो बिल में से घट जाता है। ससमय भुगतान पर छूट, यानी अगर कुल बिल का जो कुल जोड़ अ प्लस ब होता है वो अगर आपने बिल बनने के पंद्रह दिन के अंदर में कर दिया, जो कि नीचे दिख रहा है तेईस एक चौदह तक देय राशि इतना होता है, तो उसमें बिल अमाउंट पर आपको कुछ छूट दिया जाता है। लेकिन हालांकि इस बिल में पीछे से भी बकाया है और अभी भी पूरा बिल जमा होने का उम्मीद नहीं प्रतीत हो रहा है, तो यहाँ पर इनको बेनिफिट नहीं मिलेगा। अदरवाइज जो लोग पर मंथ जो करंट बिल होता है वो जमा कर देते हैं उनको बेनिफिट मिलता है और ज़्यादा भी मिलता है। यहाँ तो दो रुपये का ही है, चूँकि बिल चार सौ कुछ रुपये का ही बना है, उस आधार पर दिया गया है। और उसी आधार पर नीचे डिसाइड होता है कि तेईस तारीख तक अगर आपने जमा कर दिया तो इतना रुपये जमा करना होगा, अगर तेईस के बाद किया लेकिन दो दो तक किया, नहीं अगला दस दिन में किया तो आपको छूट नहीं मिलेगा, लेकिन कोई उस पर आपको इंटरेस्ट वगैरह नहीं देना होगा और आपको इतना रुपये जमा करना होगा। और अगर दो दो तारीख के उसके बाद आप जमा करते हैं, दो दो चौबीस के बाद अगर जमा कर रहे हैं तो आपको इंटरेस्ट सहित इतना पे करना होगा। बिल के नीचे में कुछ डिटेल्स होते हैं, जैसे चोरी करने पर तीन साल की जेल होगी वगैरह वगैरह, और सुविधा या इसे अप्लाई अगर आप पेमेंट करते हैं तो ढाई परसेंट की छूट मिलेगी, डीडी वगैरह इस नाम से भेज सकते हैं।
अब देखते हैं स्मार्ट मीटर के बिल में जनरल मीटर से क्या डिफरेंस होता है। तो वैसे तो बाकी details स्मार्ट मीटर वाले बिल में भी वही होता है जो जनरल मीटर के लिए होता था। अंतर कहाँ कहाँ होता है बस वो चीज़ हम देख लेते हैं। जैसे सबसे ऊपर में स्मार्ट प्रीपेड बिल लिखा रहेगा, उसमें विद्युत बिल था, इसमें स्मार्ट प्रीपेड बिल लिखा हुआ है। और जो नेम नेम और एड्रेस के बगल वाला जो ब्लॉक था उसमें जी जी एस टी नंबर लिखा हुआ है और बिल माह लिखा हुआ है, लेकिन जो अमाउंट लिखा हुआ रहता है कि इतना तारीख तक कितना पेबल होगा वो नहीं होता है। उसके नीचे बाकी बिल्स वगैरह सभी सेम बनते हैं, सभी डिस्प्ले जो होता है सेम होता है। सबसे नीचे में जो हमने जनरल मीटर के लिए यानी डिजिटल मीटर के लिए बिल का चर्चा किया था तो उसमें कुछ डिस्प्ले अलग था, यहाँ पर अलग डिस्प्ले किया जाता है। कुल राशि अ प्लस ब तक सभी चीज़ें सेम होती हैं। उसके नीचे दे दिया जाता है सुधार राशि, अगर किसी प्रकार का कोई सुधार किया जाता है तो यहाँ पर घटेगा। और उसके नीचे होता है कि एक एक चौबीस के बाद यानी जिस डेट को बिल बना है, यहाँ पर देखिएगा एक एक चौबीस को बिल जनरेट हुआ है, तो एक एक चौबीस के बाद अगर कोई रिचार्ज होता है तो उस आधार पे जो स्मार्ट मीटर में बैलेंस होना चाहिए वो कितना होना चाहिए उसका कैलकुलेशन किया जाता है और उसी आधार पर एडजस्टमेंट वगैरह किया जाता है। जो स्मार्ट मीटर में एक टर्म आता है डिफरमेंट चार्ज कटने का, वो यहीं से डिसाइड किया जाता है। उसके बारे में हम आगे के वीडियोज़ में चर्चा करेंगे। अब देखते हैं कि क्या जो एन आई सी सॉफ्टवेयर में बिल बनता है और सैप सॉफ्टवेयर में बिल बनता है उसमें क्या कोई अंतर होता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि दोनों के बिल में कोई अंतर नहीं होता है, दोनों बिल सेम होते हैं। हाँ, डिस्प्ले का थोड़ा फर्क होता है, बिल का जो इंटरफेस दिखता है वो थोड़ा अलग दिखता है, details थोड़ा सा ऊपर नीचे या नेमिंग जो है वो नेमिंग थोड़ा सा चेंजेस होता है, नेम हालांकि वही रहता है, थोड़ा बहुत चेंज होता है, लेकिन सभी जानकारियाँ सेम टू सेम होती हैं, उसमें कोई अंतर नहीं होता है। टेक्निकल जो टर्म्स होते हैं वो सारे कुछ सेम होते हैं और बिल का फॉर्मेट भी बिल्कुल ही सेम होता है, कोई अंतर नहीं होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि यह video आपको bijli bill समझने में, जो Bihar State का bijli bill है वो समझने में हेल्पफुल रहा हो। और video अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.